सो हाय, कैसे हैं आप सभी लोग। देखो, एक नया सॉफ्टवेयर है और ये सॉफ्टवेयर थाईलैंड का है। ये किसी इस सॉफ्टवेयर का नाम है वन क्लिक। सो चलो पहले मैं इसको लॉगिन कर लेता हूँ और फिर मैं आपको बताता हूँ कि इस सॉफ्टवेयर में आपको क्या मिलेगा। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं, इस सॉफ्टवेयर का जो नाम है वो है वन क्लिक और इसको मेड बाय नॉक यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा, जिसके अंदर आईफोन के सोल्यूशंस हैं। सोल्यूशंस हैं क्या है आपको खुद पता चल जाएगा। आईफोन 12 13 के हैं, एंड्रॉयड दिया है, मैकबुक है और MacBook M one M two Samsung है। तो इस तरीके से यहाँ पर दिया है। तो उसके अलावा आईपैड है कुछ यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आप वोल्टेज और एम्पियर के साथ में एक अच्छे बोर्ड से एक बोर्ड, एक जो ख़राब बोर्ड है उससे मेजरमेंट कर सकते हैं। तो ये टेक्निक यहाँ पे बताई गई है, जिसका नाम आप देख सकते हैं यहाँ पर S M B smart box दिया हुआ है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो आपको यहाँ पर दिख रही हैं, तो थोड़ा सा इसके बारे में आज बात करते हैं। सबसे पहले मैं बता दूं, ये जो सॉफ्टवेयर है, ये इसकी जो डिस्ट्रीब्यूटरशिप है वो मलिक सर के पास है। जिसको भी अगर ये सॉफ्टवेयर परचेस करना है और लेना है तो वो पहले शुरुआत में बता दूं, वो जेड एक्स मलिक सर को इस नंबर पे कॉल कर ले और इस नंबर पे वीडियो देखने के बाद अगर आपको लगता है कि ये सॉफ्टवेयर आपको लेना है तो इस नंबर पे आप जेड एक्स मलिक सर को बात कर लो, ठीक है। तो ये मैं एक रिव्यू वीडियो बना रहा हूँ और ये जो अब इनके जो इंडिया में डिस्ट्रीब्यूटर हैं वो मलिक सर हैं। अभी तो फिलहाल कोई नहीं है मलिक सर के अलावा। तो ये हमारे जेड एक्स मलिक सर, ठीक है। चलिए आइए थोड़ी बात करते हैं सॉफ्टवेयर में। ये सॉफ्टवेयर बेसिकली वेबसाइट में ओपन होता है, इसके लिए कोई सॉफ्टवेयर डॉट ई एक्स ई चलाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। आपने जैसे कि देखा कि मैंने कुछ नहीं किया, मैंने सिर्फ एक वेबसाइट में एक दिया, मैंने एक वेबसाइट में गया जिसमें इसके वेबसाइट में इसका जो सॉफ्टवेयर है उसकी लिंक मैं आपको नीचे दे दूंगा, तो जाकर आप वहाँ पर डेमो भी कर सकते हैं। यहाँ पर कुछ डेमो भी दिया हुआ है। तो मोबाइल नंबर और आपको बस रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। तो ये मलिक सर का नंबर है और मलिक सर का आईडी है जो उन्होंने मुझे आपको चलाने के लिए और आपको समझाने के लिए दी है। सो यहाँ पर मैं बात करूंगा, सबसे पहले आईफोन के अंदर जाऊंगा तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आईफोन के कितने सारे मॉडल्स हैं। आईफोन 5 से लेकर आईफोन फिलहाल यहाँ एसई तक है और इसके ऊपर भी हैं। जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम बैक जाते हैं तो हमें आईफोन 12 और आईफोन 13 PRO Max तक के यहाँ पे सोल्यूशन देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। तो ये आपको सोल्यूशन यहाँ पे देखने को तो मिल रहे हैं। अब इसमें क्या सोल्यूशन है, देखो फायदेमंद तो है, कोई भी चीज़ बुरी नहीं होती, बस समझदार समझना चाहता है तो अगर आप समझ सकते हैं इसको तो बहुत अच्छी बात है। और बहुत सस्ता है ये, मतलब ये समझो कि कुछ 20 से 30 डॉलर के बीच का है, तो बहुत ही सस्ता है। पता नहीं अब जो भी है रेट मलिक सर आपको बताएंगे।
तो सबसे पहले मैं बात करता हूँ, यहाँ पर आप देखें कि बहुत सारे मॉडल्स हैं। अब जैसे हम पर्टिकुलर कोई भी मॉडल, जैसे हम इलेवन इलेवन प्रो ओपन करके देखते हैं, ये हमारा इलेवन हो गया या एस ई थ्री हो गया, तो कुछ इन मॉडलों का काम जो मार्केट में आप देख सकते हैं, बहुत से सॉफ्टवेयर हैं, उनसे तो कंपेयर नहीं करेंगे, ये कुछ अलग ही है। तो हम इनकी बात करेंगे कि इस वेबसाइट में क्या देने की कोशिश की गई है। अच्छा बुरा सब आपको खुद बताना है, ठीक है। और अच्छा लगे तो मलिक सर से परचेस कर लो या बात कर लो, जो भी है। और किसी को डिस्ट्रीब्यूटर से चाहिए इसकी इंडिया के अंदर और कहीं बेचने की, तो वो भी मलिक सर से बात कर सकता है। अब जैसे मान लीजिए मैं आईफोन एक्स में इंटेल के अंदर जाता हूँ, ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं तीन चीज़ें आपको यहाँ पर दिखाई दे रही हैं, एक एप्लीकेशन, एक बेस बैंड और एक अदर्स इंटेल का, ठीक है। तो मैं एप्लीकेशन में टिक करता हूँ, तो यहाँ पर अब आप नोटिस करो तो यहाँ पर आपको क्या दिखाई दे रहा है, यहाँ पर आपको ये सारे वोल्टेज की सप्लाइयाँ दिखाई दे रही हैं, ये जिसमें ये हमारा वीबी पीपी जिस पावर प्लस बोल सकते हैं, कुछ भी बोल लो उसको, बीबैट, VCC, VDD main, secondary voltage, VDD boost, ये हमारा ट्राइनरी वोल्टेज बोल लो, एक ही वोल्टेज है, बट ये है कि लोड को कम करने के चक्कर में वीडीडी बूस्ट बनाया गया है। कोर हो गया, ये सारे सीपीयू की सप्लाई हो गई, एस ये हमारे बक की सप्लाई है, उसके बाद ये हमारे एलडीओ है, तो ये एलडीओ की सप्लाई दी हुई है। तो फिलहाल यहाँ क्या देने की कोशिश की है कि मान लो अगर मैं वीडीडी बूस्ट पता करना चाहता हूँ कि कहाँ कहाँ किस किस पैड पे वीडीडी बूस्ट जा रहा है, तो मैं बहुत इजीली, मुझे कोई भी सॉफ्टवेयर नहीं खोलना, तो इजीली मैं इस वेबसाइट से इसमें दिए हुए जो भी सोल्यूशंस है उसके हिसाब से पता कर लूँगा। काफ़ी एच डी फोटो दी हुई है, हर कंपोनेंट पे उसके नंबर लिखे हुए हैं, तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जैसे इन दो कैपेसिटर पे वीडीडी बूस्ट आ रहा है, ठीक है, इन दो कैपेसिटर पे आप देख सकते हैं। तो फ़ोन जब शॉर्ट होता है तो हम जनरली इन कैपेसिटर्स को चेक करते हैं कि भाई कैपेसिटर्स, क्योंकि जब हमारा फ़ोन हाई बूटिंग पे जाता है और हमारा फ़ोन हाई बूटिंग पे हमारा बैटरी कनेक्टर से जा रहा है, बट बैटरी कनेक्टर पे तो कोई शॉर्टिंग ही नहीं है, ना ही हमारा वीसीसी शॉर्ट है, तो इसका मतलब है हम इन कैपेसिटर को जा सकते हैं। तो ऐसे बहुत सारी टेक्निक है, बहुत सारी चीज़ें जो आपको सीखनी होती हैं। तो ये वीडीडी बूस्ट आप देख सकते हैं, यहाँ पे कुछ एलडीओ की सप्लाई भी दी हुई है, ये आपकी पावर आईसी है, यहाँ पर भी आप देख सकते हैं, तो ये वीडीडी बूस्ट का ही होगा। यहाँ पे वीडीडी बूस्ट आईसी दी हुई है, तो उसके बारे में बताया गया है किस तरीके से आईसी में अलग-अलग में वीडीडी बूस्ट यहाँ पर एज अ इनपुट सप्लाई जा रही है। तो जैसे मान लीजिए यहाँ पर और भी बहुत सी सप्लाई है, जैसे मैं थ्री वोल्टेज नाइन डी की बात करता हूँ, सो इन्होंने क्या किया है, वोल्टेज वाइज सप्लाईओं को बताया है। मतलब देखो क्या होता है ना, बोर्नियो हो गया या किसी भी उसमें हो गए, या वूजिंग हो गए, या जैसी आईडी जैसी ड्राइंग हो गया, जेड एक्स डब्ल्यू हो गया, उसमें क्या होता है ना, आपको सारे नॉलेज होनी चाहिए। इसमें क्या है ना, अगर इससे फायदा यही है, मैं ये कह सकता हूँ कि आपको सारे वोल्टेज यहाँ पर ना खुद दिखा दिए हैं कि भैया इतने वोल्टेज चेक करो। पहले तो प्राइमरी ये वोल्टेज चेक कर लो, सारे सामने सामने है, कोई गुरुजी नहीं चाहिए इसके लिए, गुरुजी ये वोल्टेज है।
तो यहाँ पर गुरुजी जरूरत पड़ती है, ऐसा नहीं है बिना सीख के तो मत करो भाई। मैं पहले से कहता हूँ कोई ना कोई गुरुजी को पकड़ो और गुरुजी से ही सीखो, क्योंकि गुरु ही तुम्हारा उद्धार करेगा। अब जैसे मान लो यहाँ पर D C S S one buck की सप्लाई है, ठीक है। तो जनरली क्या होता है ना, ये लाइन शॉर्ट हो जाती है तो रीस्टार्ट करता है सेट, रीस्टार्ट मतलब सेट क्या करेगा, रीस्टार्ट मारेगा। तो ये देखो ये कैपेसिटर्स हैं ये सारे, ये आपके कॉइल्स हैं, इसी के पीछे सीपीयू लगा है, तो ये बक की सप्लाई है, ये देखो यहाँ पर लगा हुआ है। तो आपको इन्होंने कोई नहीं सोल्यूशन दे दिए हैं। चलो मैं और इसमें जाऊंगा, आईफोन में अभी ग्यारह ग्यारह प्रो में खोलते हैं तो एप्लीकेशन तो आप समझ लिए हैं कि ये है। बेसबैंड में आपको आप देखिए जो बेसबैंड के भी कुछ वोल्टेज यहाँ पे दिए हुए हैं, जैसे 1.0, ठीक है। अब ये यहाँ पर ये वोल्टेज कहाँ आ रहा है, तो आपने वोल्टेज ढूंढने के लिए ज़रूरत नहीं कौन सा, तो मेरे को ल-, अब मुझे, मैं आपको यहाँ पे क्या बता दूं कि सीक्वेंस है या नहीं है, फिलहाल इस video में तो मैं आपको इतना डिटेलिंग नहीं बता सकता, बट इतना बता सकता हूँ कि भैया हाँ, ये जो उन्होंने यहाँ दिया हुआ है वो चीज़ सही है, आप यहाँ पर ये चीज़ चेक कर सकते हो, ठीक है। दूसरा, इसके अलावा उन्होंने क्या दिया हुआ है, फिर इन्होंने यहाँ पर चार्जर की लाइन दी हुई है, फिर यहाँ पर इन्होंने इस तरीके से पिनें दी हुई हैं अपनी। तो ये देखिए, ये मेरे ख्याल से सारी सीपीयू की पिन है। अच्छा, सीपीयू के साथ नोटिस करो, जो सीपीयू के साथ यहाँ पर ये इन्होंने जो डब्ल्यू लाइन है या वाईफाई की सप्लाई है, यहाँ पर रजिस्टर जीरो ओम्स का दिखा रहे हैं, 48 46 नंबर पे। खैर ये कुछ पिनें हैं जो आपके काम में आ सकती हैं। और अगर हम बात करें यहाँ वेरियस में क्या है डायग्राम एपी, तो ये कुछ अलग तरीके से डायग्राम बनाया गया है। तो ये थाईलैंड में आप देख सकते हैं, यहाँ पर इनका नंबर भी लिखा हुआ है। आप इनसे कांटेक्ट भी करेंगे तो आपको इंडिया में मलिक सर का ही नंबर मिलेगा ले देके। यहाँ पर सिर्फ डिग्री लिखी हुई है जिससे आप इसको घुमा सकते हैं, अलग-अलग डिग्री में आप इसको देख सकते हैं। तो यहाँ पर बताया हुआ है कि किस तरह से पीएमयू के साथ में आपके बक लगे हुए हैं, वो बक आपके सीपीयू में जा रहे हैं इस तरीके से। तो ये पूरा एक मोबाइल का डायग्राम ही पूरे इसमें डाल दिया। हाइड्रा लगी है, हाइड्रा को मिलने वाले जो यहाँ पर वोल्टेज हैं, ये V P P A C C war एक तरह का वोल्टेज होता है, ये one point eight S two, ये तो ये सारी एसेसरीज बक की सप्लाई है जिसके अंदर आई टू सी जा रहा है। और देखो आई टू सी हर जगह जहाँ जहाँ आई सी में आई टू सी आ रहा है वहाँ पे आई टू सी लिख दिया है, तो ये आपको समझ में आएगा। और कौन सा आई टू सी है तो ये भी आपको यहाँ पर लिख दिया है, ठीक है। तो और इसमें क्या दिया हुआ है इसके अलावा बारह तेरह में जाते हैं तो जैसे तेरह प्रो करते हैं, एप्लीकेशन में देखो तो सेम तरीका वीडीडी। अब यहाँ पर अगर हमें वीडीडी ढूंढना है इस फ़ोन के अंदर तो पीछे मतलब बिना खोले फ़ोन के यहाँ पर भी हम बैटरी लगा कर वोल्टेज चेक कर सकते हैं। इतनी जगह पे आपको वीडीडी जा रहा है, तो ये सारी आईसीओ में आपको वीडीडी आ रहा है। वीडीडी बूस्ट, वीडीडी बूस्ट हम ढूंढ सकते हैं। अब आप देखो तो बैक में आपको यहाँ एक पॉइंट पे वीडीडी बूस्ट देखने को मिल रहा है, ठीक है। और यहाँ पर आपको नेटवर्क सेक्शन में यहाँ पर पावर एम्पलीफायर हाई बैंड का जो सर्किट लगा है उसके अंदर आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। पावर के अंदर आपको देखने को मिल रहा है, लो बैंड सर्किट में मिल रहा है। इस तरीके से आपको वीडीडी बूस्ट यहाँ पर देखने को, इन आईसीयू में वीडीडी बूस्ट देखने को मिल रहा है, ये देख सकते हैं आप। तो सोल्यूशंस तो इन्होंने डायरेक्ट डाले हुए हैं और ये आपके फ़ायदे का है नहीं फ़ायदे का है ये आपको देखना है। मैंने एक वीडियो रिव्यू वीडियो बनाया है जिसमें आपको मैं इसका सारा चीज़ समझा रहा हूँ कि इसमें आपको क्या मिलेगा। तो इसमें आपके फ़ोटोज़ रहते हैं जनरली, तो जैसे आईफोन 12 प्रो है, अभी आपने डेड बनाने हैं तो आप ये सारे वोल्टेज से गुजर सकते हैं। जैसे आपने ये देख लो कि सीपीयू कोर बक का वोल्टेज बन रहा है कि नहीं बन रहा। अब आप सोचेंगे कहाँ बन रहा है, अब आप डायग्राम उठाएंगे, बोर्नियो उठाएंगे, आप सीधे इसको भी खोल सकते हैं। तो एक अच्छी चीज़ ही है, यहाँ पर आपको वोल्टेज मिल जाएगा। हाँ, जो नॉलेज रखता है सारी चीज़ों को, स्कीमेटिक चला सकता है और टाइम अपना खोटी नहीं करना चाहता, तो मुझे लगता है ये ले सकता है। बाकी जिसको नॉलेज नहीं है तो वो भी ये ले सकता है। बाकी लेना नहीं लेना आप पर है। ये नंबर है थाईलैंड का, बाकी आप कांटेक्ट मिलन आ, मलिक सर से कीजिएगा। यहाँ पर आपका मलिक सर का नंबर दिया हुआ है, ठीक है। और इसको फर्स्ट टाइम इंडिया में अभी लॉन्च करने का जो क्रेडिट है वो हमको मिला है, ये बहुत बड़ी बात है। लॉन्च क्या करना है मतलब हमें तो आपको डिटेलिंग देनी है, जो हमें समझ में आया वो है। तो ये एलडीओ की सप्लाई है आईफोन 12 बेस बैंड। तो उन्होंने सब जगह जैसे बोर्नियो जैसे फोटो होते हैं ना, वैसे बोर्नियो जैसे फोटो डाले हैं हार्डवेयर सोल्यूशन के जैसे। ये उनकी टीम का नाम S M B C team है। ये आपका यहाँ पे ग्राउंड बताए गए हैं, ये इसका मतलब एन नो not connected है पैडो के अंदर। तो ये वी बी वन पॉइंट टू की सप्लाई है जो मेरे ख्याल से यहाँ पर अभी पिक्चर पूरी तरह से खुली नहीं है। ये देखो ये पिक्चर खुल गई है, तो ये सप्लाई यहाँ पे आ रही है इस कैपेसिटर पे one point two S M P S मतलब स्विच मोड पावर सप्लाई आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। तो देख लो भैया, ये आपके लिए बनाया है, आपके लिए ले लेके आए हैं। अब देखो जैसे आई टू सी की लाइन आईफोन बारह में, तो कई बार क्या होता है ना, कुछ सोल्यूशंस नहीं मिल पाते हैं, तो खोज हम खोजते रहते हैं, तो नई नई चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। और मेरा काम यही है कि जितनी नई चीज़ें आपको बताऊं। ये आई टू सी की लाइन है, ये पुल अप रजिस्टर लगे हुए हैं यहाँ पर।
ये देखो यहाँ पे आई टू सी जीरो है, टू पॉइंट टू के का रजिस्टर लगा हुआ है। ये डिस्प्ले हो गया, आईफोन 12 का डिस्प्ले का सर्किट है। तो क्या बनाया, आओ चलो देखते हैं डिस्प्ले का सर्किट। ये देखो, ये आईसी होगी डिस्प्ले। तो बेसिकली जो भी इन्होंने डाला है एक डायरेक्ट सोल्यूशन के हिसाब से डाला है। सही है ख़राब है आपको जज करना है। मैंने आप, मेरा काम है आपको एक रिव्यू देना, मैं आपको एक रिव्यू दे रहा हूँ। मैं ये नहीं कहूँगा कि बहुत अच्छा है और ये नहीं कहूँगा कि बहुत बुरा है, और ना ही इस पर किसी तरह के ऐसे कोई कमेंट करूँगा। बट मैं ये कहूँगा कि जैसा आपको दिख रहा है, जैसा आपको समझ में आ रहा है, तो उन्होंने डायरेक्ट डायरेक्ट सप्लाई यहाँ पे बता दी है। डिस्प्ले में हालांकि बहुत सप्लाइयाँ होती हैं, इसमें बहुत तरह के वोल्टेज होते हैं। आई टू सी डिस्प्ले के बारे में बताया है, ओके हाँ लिखा भी है ना आई टू सी डिस्प्ले, तो मतलब आई टू सी डिस्प्ले। हम्म देखो सिर्फ आई टू सी डिस्प्ले। अब ये power for display and touch, अब ये देखते हैं तो डिस्प्ले को मिलने वाले पावर और टच को मिलने वाले पावर। तो यहाँ पर आप देखें तो यहाँ पर आपको ऑल पावर फॉर डिस्प्ले यहाँ पर दिया हुआ है। तो जैसे अगर आपके पास आईफोन 12 आता है और डिस्प्ले आपको नहीं मिलता है तो आप इसके एटलीस्ट पावर चेक कर सकते हैं, इसका रेफरेंस लेके। जैसे ये thirty nine, thirty six, thirty five, इस पे आपको डिस्प्ले का प्लस फोर पॉइंट सिक्स एक V D D E L connection देखने को मिलेगा। और अगर ये नहीं मिलता है तो आप इस आईसी पर डायरेक्टली काम कर सकते हैं, या आईसी के कैपेसिटर लगे हुए हैं, और बाकी इस आईसी को समझ सकते हैं कि आईसी किस तरह से स्विचिंग करेगी, इसमें इनपुट क्या है। जैसे इसको अंदर देखो इनपुट में ये मिल रहा है वीडीडी। तो देखो यार इस तरीके से ये सर्किट बनाया है। तो एंड्रॉयड का भी कुछ दिया हुआ है, जैसे M I eleven power on, अब पावर ऑन सर्किट। अब एंड्रॉयड में ये जो सर्किट दिए हुए हैं, हालांकि हमारे इंडिया में इतने चलन में नहीं है, बट इससे आप समझ सकते हैं। अब जैसे एम आई इलेवन का ये पावर ऑन सर्किट है, ये देखिए। और इसके अलावा मैकबुक में, मैकबुक भी यहाँ पे दिया हुआ है, ये मैकबुक के नंबर है, जैसे B bat two, P P bus, G three H की सप्लाई है ये। तो ये मैकबुक है, जो भाई मैकबुक बनाते हैं, जो रिपेयर करते हैं, उनको ये समझ में आएगा कि ये सप्लाई कौन सी होती है, ये मॉसफेट लगा हुआ है तो ये क्या काम कर रहा है।
ठीक है, सैमसंग में दो ही मॉडल का कुछ सप्लाई दिया हुआ है। और क्या है, आईपैड, आईपैड में भी काफ़ी अच्छे मॉडल दिए हुए हैं। 2021 वाईफाई है, तो जैसे 2019 वाईफाई ओपन करते हैं, ब्लैंक सा लग रहा है ये, तो मेरे ख्याल से हो सकता है ये अपडेट अपडेट करें अभी। तो ये वेबसाइट पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से काम यहाँ पे दिया है। मैकबुक एम वन एम टू यहाँ पे दिया हुआ है। चार्जिंग, तो ये चार्जर रजिस्टर, अभी कौन सी लाइन है, क्या लाइन है, ये आईफोन मैकबुक वाले इसको बेहतर तरीके से समझेंगे। तो देखो इन्होंने बेसिकली आईफोन से रिलेटेड जो जो आते हैं ना, बस आई वॉच नहीं दिया, वो भी दे देते, तो आई वॉच भी दे देते तो फिर कुछ नहीं बचता। हालाँकि आई वॉच उसने लेवल पे खराब होती नहीं है, जनरली डिस्प्ले टूटते हैं आई वॉच के। तो दोस्तों ये सब जो भी आपके सामने है, अगर आपको अच्छा लगे बुरा लगे जैसा भी है, आप लेना चाहते हैं तो आप ले सकते हैं। मलिक सर का ये नंबर है। मेरा काम एक रिव्यू करना, मैंने एक रिव्यू कर दिया। और एप्लीकेशन मतलब कैसे फ़ोन चालू होता है उसके बारे में वोल्टेज की जानकारी, बेस बैंड, भाई बंदे ने मेहनत की है, आप इस पर जा सकते हैं, जाना नहीं जाना आप पर है। तो वीडियो कैसा लगा, आपको इन्फॉर्मेशन मिली और आपको सारी चीज़ समझ में आई तो प्लीज़ कमेंट करके जरूर बताइए। Thank you very much.